नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 10 नवंबर 2021 और देख लेते हैं Indian Express की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। फर्स्ट न्यूज़ जो रहेगी वो फेसबुक से रिलेटेड है, ये Discuss करेंगे। दूसरी न्यूज़ रहेगी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा स्टेटमेंट दिया गया है कि चार धाम रोड का जो वाइड करने का जो डिमांड चल रही है या फिर जो कोशिशें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कर रही है उसमें एनवायरनमेंट अगर हल्का फुल्का कॉम्प्रोमाइज़ भी होता है तो हमें नेशनल सिक्योरिटी को पहले रखने की ज़रूरत है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे। तीसरा आर्टिकल न्यूज़ रहेगी नेपाल के जो आर्मी चीफ हैं वो इंडिया में आए हुए हैं, उनसे बातचीत, फिर इसके आगे हम बात करेंगे। फिर देखो आरबीआई के द्वारा दो स्कीम्स लॉन्च की जा रही है, उन स्कीम्स के बारे में हम यहाँ पर जानेंगे इस एडवर्टीजमेंट के बेसिस पे। फिर आगे Explained page पे एक आर्टिकल ये वाला है जिसमें हम देखेंगे Climate Change Performance से संबंधित। दूसरा देखेंगे अफगानिस्तान पे जो इंडिया ने नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की Meeting बुलाई है उससे संबंधित। एक हम देखेंगे आईएसआई सानिक, ठीक है, ये क्या है ये भी जानेंगे। फिर हम देखेंगे UNESCO की creative tag की लिस्ट में अभी Srinagar को ऐड कर लिया गया है, ये भी जान लेंगे। और फिर यहाँ पर ये वाला आर्टिकल जो है जिसमें जो आप कह सकते हो कि जो शी जिनपिंग है चाइना के, उनके थर्ड टर्म देने की बात की जा रही है, तो चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी की Meeting होनी है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को थोड़ा सा देखेंगे। इसके अलावा इकोनॉमी पेज पे हम फर्स्ट आर्टिकल देखेंगे, कैप्टिव माइनर्स को अलाउ कर दिया गया है कि वो 50% तक अपना आउटपुट बेच सकते हैं। फिर सर्विस सेक्टर में क्या ग्रोथ टारगेट लिया जा रहा है उसको हम देखेंगे। इसके आगे वर्ल्ड पेज पे क्लाइमेट को लेकर के एक आर्टिकल है, इसमें हम देखेंगे कि लाइक माइंडेड डेवलपिंग कंट्रीज़ क्या डिमांड कर रहे हैं। और इधर चाइना ने मोस्ट एडवांस्ड वॉरशिप जो है वो पाकिस्तान को डिलीवर कर दिया, ये जानेंगे। इसके आगे पाकिस्तान में एक हिंदू टेम्पल को डिमोलिश कर दिया गया था एक एक डेढ़ साल पहले, उसको फिर से रि, मतलब रिकंस्ट्रक्ट किया गया है, उसको इनॉग्रेट किया है पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के द्वारा। उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को देखेंगे। और एक स्पोर्ट्स न्यूज़ पे, स्पोर्ट्स पेज पे न्यूज़ है वो देखेंगे। तो न्यूज़ बहुत सारी है, चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं डिटेल में इनको। सबसे पहली न्यूज़ है Explained page से। देखो Climate Change Performance अभी डिक्लेयर किया गया है। बेसिकली ये सेवनटीन सेवनटीन्थ एडिशन था, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो Climate Change Performance इंडेक्स 2021, इसको कंपाइल किया गया जर्मन वॉच के द्वारा, साथ में इसके है the new climate institute, इसके अलावा द क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क, और ये ट्यूसडे को रिलीज़ हुआ, ठीक है। इसमें आप देख सकते हो सत्तावन कंट्रीज़ को मॉनिटर किया गया, इसके अलावा यूरोपियन यूनियन भी इंक्लूडेड है। अब इसमें टॉप रैंक पर कौन रहा है, वो है स्वीडन। स्वीडन को फोर्थ रैंक मिली है। अब आप कहोगे कि सर ये फोर्थ रैंक पे होने के बावजूद टॉप रैंक कैसे है, क्योंकि टॉप थ्री रैंक जो है एम्प्टी रख दी, क्योंकि कोई भी कंट्री अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया। इसके अलावा मोरक्को और यूके, इनको भी देखो मतलब आगे की नेक्स्ट कमिंग रैंक्स है वो मिल गई, ठीक है। फर्स्ट थ्री रैंक्स है वो एम्प्टी रख दी, वो मैंने बता चुका मैं बता चुका हूँ, क्योंकि ओवरऑल जितनी भी कैटेगरीज थी उन सभी में कोई भी कंट्री अच्छा परफॉर्म, पूरा कहते हैं ना हंड्रेड परसेंट परफॉर्मेंस किसी की नहीं आई। बॉटम रैंकिंग की बात करो तो यूनाइटेड स्टेट्स को बॉटम रैंकिंग मिली है, सिक्सटी फर्स्ट रैंक पे रखा गया है। इसके अलावा फर्स्ट थ्री रैंक्स की बात करें तो वो ग्रीन हाउस एमिशन कैटेगरी में मतलब किसी ने भी अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। इसके अलावा इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया को देखो टेंथ रैंक मिली है, टोटल स्कोर जो मिला है इंडिया को इस इंडेक्स में that is sixty three point nine eight, okay. और इंडिया की परफॉर्मेंस देखें तो रिन्यूएबल एनर्जी की कैटेगरी है ना, उसमें इंडिया इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया, बाकी बाकी कैटेगरीज में अच्छा परफॉर्म कर पाया, ठीक है। तो रिन्यूएबल एनर्जी कैटेगरी में इंडिया की रैंकिंग रही मीडियम पे, ठीक है, और वैसे ओवरऑल हाई परफॉर्मर्स में से रहा है, तो ये एक अपने आप में अच्छी बात है। इसके अलावा रिपोर्ट में इंडिया की देखें तो इंडिया को क्यों अच्छी रैंक मिली है, इसमें लो पर कैपिटा एमिशन होने की वजह से। ये तो हमने पता ही है हमें कि वर्ल्ड का जो एवरेज है ना पर कैपिटा एमिशन, उससे भी इंडिया का बहुत कम है, ठीक है। इसके अलावा देख सकते हो स्वीडन, इजिप्ट, चिली और यूके, ये ऐसे कंट्रीज हैं जो टॉप सेवन में रहे हैं, और इंडिया की रैंक आप देख सकते हो ग्रीन हाउस गैस एमिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, उसमें इंडिया की ट्वेल्थ रैंक रही है। Scandinavian countries for example Sweden, Norway और ये इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है, ठीक है। और आप देख सकते हो ईरान और रशिया, इनकी भी रैंकिंग इतनी अच्छी नहीं रही है। और इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया, साउथ कोरिया, रशिया, इनकी भी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही है। चाइना की रैंकिंग थर्टी थ्री रही है जो कि लो परफॉर्मर्स में से है। तो अपने तो देखो इंडिया के ऊपर ध्यान रखना है मेन, तो इंडिया ने अच्छा परफॉर्म किया है। ये देख लो Climate Change Performance इंडेक्स, यहाँ पर आप देख सकते हो थर्ड रैंक तक कोई है नहीं, एम्प्टी, फोर्थ फिफ्थ पर हो गया, टेंथ पे आप देख सकते हो इंडिया है, ठीक है। इसी तरीके से इधर आप देख सकते हो ग्रीन हाउस गैस एमिशन, उसमें कौन है, इंडिया फोर ट्वेल्थ रैंक पे। क्लियर है यहाँ तक? आगे चलते हैं। देखो एक नया वर्ड अभी न्यूज़ में है, that is I S S I या इसी सानिक, ठीक है। ये न्यूली डिस्कवर्ड डायनासोर की स्पीसी है जिसका ये बताया जा रहा है कि दो सौ चौदह मिलियन साल पहले ये ग्रीनलैंड वाले एरिया में रोम किया करता था, घूमा करता था, ठीक है। तो बाकी तो देखो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, बस इतना सा ही आप ध्यान रख लो कि इसी सानिक ये रिसेंटली न्यूज़ में था, ये क्या था, ठीक है ना। तो बेसिकली यही चीज़ बताई है, थ्री डी मॉडल बनाया गया है, ये आप देख सकते हो, ठीक है। बाकी चीज़ें मुझे नहीं लगता इतनी इंपॉर्टेंट है जिनको हमें देखना हो, क्योंकि नाम है। अच्छा, इसी सानिक जो वर्ड है इसका मतलब क्या है, ये ग्रीनलैंड का, ग्रीनलैंड में जो लैंग्वेज यूज़ होती है उसमें इसका मतलब होता है कोल्ड बोन, ठीक है ना। और बस यही था मेन। आगे चलते हैं हम। नेक्स्ट है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की मीटिंग जो इंडिया ने कन्वीन की है अफगानिस्तान के मुद्दे को लेकर, उसको जानते हैं। देखो इंडिया ने होस्ट किया है, इस मीटिंग का नाम देखो आप, Delhi regional security dialogue on Afghanistan, ये आप ध्यान रखोगे। इसमें नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स को इन्वाइट किया गया था।
वैसे तो इसमें पाकिस्तान और चाइना के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र्स को भी आना था, पर उन्होंने अटेंड नहीं किया है। पाकिस्तान ने तो ये कह दिया कि इंडिया जहाँ पर पार्टिसिपेट करेगा अफगानिस्तान के मुद्दे पे, हम वहाँ पर नहीं जाएंगे। और चाइना का कहना ये है कि हम शेड्यूल की वजह से कहीं दूसरी जगह पे ऑक्यूपाइड है, इस वजह से नहीं अटेंड कर पा रहे हैं। जी चलो जी ठीक है, कोई बात नहीं। तो ऐसे में पार्टिसिपेशन किस किस कंट्री का हुआ है? देखो, ईरान की तरफ से, रशिया की तरफ से, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज़्बेकिस्तान। ठीक है, ये सारे एनएसए जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी से मिल भी चुके हैं, अभी लेटेस्ट न्यूज़ आ चुकी है। ठीक है, जेनेसिस क्या है इस डायलॉग की, शुरुआत कहाँ से होती है? देखो, आइडिया की शुरुआत होती है जब यूएसए ने ये चीज़ डिक्लेयर कर दी थी ना कि वो अफगानिस्तान से विड्रॉ करेगा, तब से ही ये बात चल रही थी 2018 से। तो ऐसे में नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की मीटिंग ईरान ने पहले कन्वीन कर दी थी, जिसमें ईरान में जब ये मीटिंग हुई थी तो अफगानिस्तान, ईरान, रशिया, चाइना और इंडिया के एनएसएस ने पार्टिसिपेट किया था। सेकंड मीटिंग फिर दिसंबर 2019 में हुई थी, तब भी ईरान ने दूसरे सात कंट्रीज़ के साथ में मिलके, जिसमें तजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान भी आ गए थे नए, जो पहले जो थे इन्हीं में, तो उनकी मीटिंग हुई थी। तो पाकिस्तान ने इन दोनों मीटिंग्स को अटेंड नहीं किया। क्यों? वही बात आ गई कि इंडिया जहाँ पर रहेगा वहाँ पर पाकिस्तान पार्टिसिपेट नहीं करेगा। इसके अलावा जो इंडिया ने कन्वीन की है ये कॉन्फ्रेंस, ये मीटिंग, इसमें भी पाकिस्तान ने मना कर दिया। क्या कहा कि एक स्पॉइलर हुआ है वो पीस मेकर कैसे हो सकता है, ये बात कही इंडिया के लिए। चाइना ने ये कह दिया कि हम बायलैटरल और मल्टीलेटरल चैनल्स के ऊपर इंडिया अगर लीड करता है अफगानिस्तान में पीस को प्रमोट करने के लिए, तो बोला हम इंडिया के साथ पार्टिसिपेट करने के लिए रेडी हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है, पर अभी हमारे पास में शेड्यूलिंग इशू था, इस वजह से हम यहाँ अटेंड नहीं करने आ रहे हैं। अब सवाल ये आ जाता है कि ये मैटर क्यों करता है? मैटर इसलिए करता है, देखो कि सीधी सी बात है, सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा वल्नरेबल है अफगानिस्तान। वहाँ पर कोई भी चेंजेस आते हैं तो आसपास के एरिया में बहुत ज़्यादा इस इनसिक्योर अगर मुद्दे हो जाते हैं तो फिर बाद में प्रॉब्लम है, रीजनल इशू। तो देखो ये बातचीत हुई है ना, इसमें क्या क्या एजेंडाज रहे होंगे वो अगर देखें और क्यों ये मीटिंग बुलाई गई है, तो पहला तो ये है कि अफगानिस्तान के अंदर जो टेररिज्म है उसको कैसे भी कंट्रोल किया जाए, ठीक है, उसको ना प्रमोट होने दिया जाए, क्योंकि अफगानिस्तान में अगर टेररिज्म होगा तो अफगानिस्तान से बाहर की तरफ भी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ बढ़ जाएंगी, पहला मुद्दा। दूसरा मुद्दा कि जो रेडिकलाइजेशन है, एक्सट्रीमिज्म है अफगानिस्तान की पॉपुलेशन का, वो ज़्यादा ना हो जाए, नहीं तो क्या होगा, उस रेडिकलाइजेशन एक्सट्रीमिज्म का असर जो है हर एक कंट्री पे, ये जो मीटिंग अटेंड की है ना, इन सभी कंट्रीज़ पे देखने को मिलता है। तीसरा मुद्दा, क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट, जो अफगानिस्तान के लोग छोड़ करके आ रहे हैं उनको कैसे टैकल किया जाए, क्योंकि कुछ तो ऑर्डिनरी साधारण अफगानिस्तान के लोग हैं और कुछ तालिबान के फाइटर्स हैं जो कि साधारण लोगों में मिल करके और फिर बाद में घुसना चाहते हैं दूसरे कंट्रीज़ में और वहाँ पर फिर अपनी एक्सट्रीमिज्म और रेडिकल आइडियोलॉजी को प्रमोट करना चाहते हैं। चौथा मुद्दा है कि ड्रग प्रोडक्शन और ड्रग ट्रैफिकिंग का बहुत ज़्यादा राइज होना। क्यों? क्योंकि तालिबान के पास में रेवेन्यू कलेक्शन के लिए कोई इतनी कोई लेजिटिमेट एक्सेप्टेंस तो है नहीं, तो फिर वो क्या करते हैं, इलीगल एक्टिविटीज़ को प्रमोट करके और पैसा कमाने की कोशिश करते हैं। और फिर पांचवा जो मुद्दा है वो ये कि जब यूएस और इसके अलाइज ने विड्रॉ किया तो अफगानिस्तान में पीछे बहुत सारे इक्विपमेंट और वेपन छोड़ के चले गए। अब उनका क्या किया जाए, क्योंकि तालिबान के हाथ लग चुके हैं वो, अब वो किस तरीके से वो ऑपरेट करेंगे, क्या उनका मिसयूज़ होने वाला है या नहीं, या फिर तालिबान की अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जाए। तो ये पांच मुद्दों पर ये अपने आप में सेंटर्ड मीटिंग रही, ठीक है। और वैसे लेटेस्ट अपडेट तो ये है कि ये जो NSAs हैं इंडिया और इंडिया के अलावा जो सात काउंटर पार्ट है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स, इन इन्होंने फाइनल कर दिया है। एक तो स्टेटमेंट कॉमन है कि अफगानिस्तान की टेरिटरी का टेररिज्म प्रमोट करने के लिए यूज़ ना हो, ठीक है। इसके अलावा पाकिस्तान का एब्सेंट होना, वो चीज़ हम ऑलरेडी देख चुके हैं ना, क्योंकि पाकिस्तान कहीं पर भी कोशिश कहीं पर भी नहीं चाहता कि इंडिया अफगानिस्तान में एक्टिव रोल करे, है ना। और दूसरी तरफ चाइना है, चाइना इस चीज़ को लेकर के बिल्कुल अलर्ट है, क्योंकि अगर कहीं पर भी प्रॉब्लम होती है ना, फॉर एग्जांपल तालिबान अगर कहीं एक्सट्रीमिज्म और रेडिकलिज्म प्रमोट करता है और इसकी अगर आग की अगर थोड़ी बहुत भी फ्लेम्स अगर लपटें शिनजियांग प्रोविंस के उइगुर मुस्लिम्स तक पहुंचता है, तो चाइना को भी इस चीज़ को लेकर के टेंशन है, है ना। तो ऐसे में चाइना बहुत सोच समझ करके काम कर रहा है, चाहे पाकिस्तान हो, चाहे चाइना हो, चाहे ईरान हो, चाहे रशिया हो, इनका तालिबान के साथ में एंगेजमेंट कंटिन्यू है, बातचीत हो रही है, पर अभी तक भी इनमें से किसी भी कंट्री ने तालिबान को रिकॉग्नाइज नहीं किया है, किसी ने भी लेजिटिमेट कंसिडर नहीं किया है। और दूसरी तरफ तालिबान के रिजीम के आने के बाद में जो बातें, जो कमिटमेंट तालिबान ने लिए थे, उनको अभी तक प्रॉपरली इंप्लीमेंट नहीं कर रहे हैं। जबकि दूसरी तरफ देखिए तालिबान के मुद्दे के ऊपर जब पाकिस्तान को इनवाइट किया कि भाई आ जाओ आप भी बातचीत कर लो, तो पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी के ऊपर सवाल है कि पाकिस्तान के इंटेंशन क्या है और पाकिस्तान के एक्शंस क्या हैं। इसके लिए एक छोटा सा एग्जांपल है कि इंडिया ने पाकिस्तान से अप्रूवल के लिए एक रिक्वेस्ट डाल रखी है कि हम पचास हज़ार टन गेहूं है वो ट्रांसफ़र करना चाहते हैं अफगानिस्तान के लोगों को सपोर्ट देने के लिए, एड प्रोवाइड करने के लिए, पर अभी तक भी पाकिस्तान ने कोई अप्रूवल नहीं दिया है। तो पाकिस्तान चाहता क्या है, ये चीज़ बिल्कुल क्लियर है। इसके अलावा हक्कानी नेटवर्क, जिसको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया हुआ है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा, उसके बावजूद भी तालिबान की जो नई सरकार बनी है उसमें हक्कानी नेटवर्क के इंडिविजुअल्स का इंडक्शन करवाना, ठीक है, तो वो अपने आप में पाकिस्तान के ऊपर एकदम डाउट क्या एकदम क्लियर है। और रही सही में सबको ये चीज़ क्लियर है, एक चीज़ तो कॉमन है इन सभी की जो मीटिंग हुई है कि Pakistan is a big spoiler, ठीक है, उसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। इसके अलावा इंडिया ने देखो ये मीटिंग के अंदर प्रीवियस गवर्नमेंट से रिलेटेड जो भी इंडिविजुअल्स थे उनको किसी को नहीं बुलाया, ना तो अब्दुल्ला अब्दुल्ला को, ना हामिद करजई को, ना फिर अशरफ गनी को, किसी को भी इन्वाइट नहीं किया इस मीटिंग में, क्योंकि सीधी सी बात है मुद्दा ही अब तालिबान के हाथ में आ गया और वो सरकार इस तरीके से कॉलेप्स कर गई, भाग गए वो लोग, जिसकी कोई मतलब वही होती है ना कि शर्मसार हो गई पूरी बिल्कुल सिस्टम। पॉइंट अब आ गया आगे वाला जो हमने ऑलरेडी देख लिया। वैसे तो देखो अभी लेवरेज है नहीं इंडिया की अफगानिस्तान में, ठीक है, पर इंडिया अपनी तरफ से पूरी कोशिशें कर रहा है कि कैसे भी करके एंगेजमेंट हो, क्योंकि रीजन में अगर कहीं पे भी इंस्टेबिलिटी आती है तो इंडिया पर उसका असर बेशक देखने को मिलेगा। ठीक है, तो यही चीज़ें बताई जा रही है। पॉसिबिलिटीज़ आगे क्या हो सकती हैं कि इंडिया देखो हाई लेवल पार्टिसिपेशन में जाना चाहता है, तो एक शुरुआत है अपनी तरफ से एक इंटेंशनल मैनर में कि हाँ जी हम कैसे भी करके अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी लाने के लिए तैयार हैं, पर तब तक तैयार हैं, तब तैयार हैं जब अफगानिस्तान अपनी कही, अफगानिस्तान में जो तालिबान का रिजीम है वो कही हुई बातों पे एक्यूरेटली आए। बाकी तो देखो वहाँ के लोगों की असिस्टेंस करने के लिए तो इंडिया बिल्कुल रेडी है ही। आगे चलते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ है how Srinagar earned UNESCO creative tag. देखो Srinagar को यूनेस्को की क्रिएटिव टैग मिल गया है, पूरी डिटेल से समझेंगे, सब कुछ समझ में आ जाएगा। Srinagar जम्मू एंड कश्मीर की कैपिटल। ओके, देखो अभी रिसेंटली यूनेस्को के द्वारा creative cities network U C C N N, U C C N ये टैग दिया गया है टोटल 49 सिटीज़ को मंडे को, है ना। उसमें एक इंडियन सिटी भी है जिसका नाम है Srinagar. ठीक है, तो टोटल अब सिटीज़ हो चुकी हैं 295 सिटीज़ 90 कंट्रीज़ में जिनको ये UCNN का टैग यूनेस्को के द्वारा दिया जा चुका है। इसमें ध्यान किस पे दिया जाता है कि एक सिटी जिसका एक डिस्टिंक्टिव कल्चर, वहाँ की क्रिएटिविटी जैसे क्राफ्ट में, फोक आर्ट में, डिज़ाइन में, फिल्म में, गैस्ट्रोनॉमी में, या फिर लिटरेचर, मीडिया आर्ट्स, म्यूज़िक, किसी भी तरीके से, और साथ में सस्टेनेबल अर्बन डेवलपमेंट को एडवांसमेंट की तरफ लेके जाए, तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए और फिर बाद में ये यूनेस्कोज क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क का टैग दिया जाता है और उसी लिस्ट में अब Srinagar ऐड हो गया है। ठीक है, ऐसे में इंडिया की तरफ से Srinagar कोई पहली सिटी नहीं है, इसके पहले पांच सिटीज़ ऑलरेडी इंक्लूडेड है और उन पांच सिटीज़ के नाम क्या क्या हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हो। मुंबई फिल्म के लिए, हैदराबाद गैस्ट्रोनॉमी के लिए, इसी तरीके से चेन्नई म्यूज़िक के लिए, वाराणसी म्यूज़िक के लिए, Jaipur crafts and folk art के लिए और अब Srinagar ये आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए। तो टोटल अब छः सिटीज़ हो गई हैं यूनेस्को के इस क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क में। क्लियर है यहाँ तक आपको? इसके अलावा Srinagar अभी ये जो रिक्वेस्ट डाली गई थी ना, ये रिक्वेस्ट डाली थी, यहाँ पर आप देख सकते हो the Indian National Commission for Cooperation with UNESCO, इन्होंने अपनी तरफ से रिक्वेस्ट डाली थी, रिकमेंड रिकमेंडेशन दी थी कि Srinagar और ग्वालियर को दोनों को आप इस UCCNN में ऐड करो। पर ग्वालियर को देखो रिजेक्शन मिल गया है, पर Srinagar को ऐड कर लिया गया है। अब बात आ जाती है कि Srinagar में कौन से आर्ट एंड क्राफ्ट है वो प्रमोट ज़्यादा चलती हैं। देखो जब तक जब आप कभी कश्मीर जाओ तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि ट्रेडिशनल क्राफ्टिंग क्राफ्ट्समैनशिप वहाँ पर बहुत ज़्यादा है, हाथ से काम कारीगरी बहुत ज़बरदस्त होती है। तो ऐसे में कोई इंडिविजुअल सिटी को अलाउ करना UCNN के लिए, तो यही रिकॉग्नाइज करना होता है कि उस पर्टिकुलर सिटी का किस पॉइंट ऑफ व्यू से सिग्निफिकेंस है, ठीक है। अब Srinagar के अलावा वहाँ पर जो और भी सिटीज़ हैं, एरियाज हैं, जैसे Srinagar हो गया खुद, इसके अलावा गंदरबाल हो गया और बुदगाम, ये मेन डिस्ट्रिक्ट हैं कश्मीर के जो कि हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट को बनाने में वहाँ पर इन्वॉल्व रहते हैं। अब हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट में आप देख सकते हो टेक्सटाइल भी है, कारपेट भी है, रग्स भी है, क्रॉल एम्ब्रॉयडरी भी है, सिल्वर वेयर्स भी है, वुड वर्क भी है, बहुत सारे काम किए जाते हैं वहाँ पर, ठीक है। पेपियर माचे ये बहुत फेमस है। इसके अलावा आप देख सकते हो कि कश्मीर में ये काम होते हैं। और पेपियर माचे अगर इसकी देखें तो एक बार आप इमेज देखोगे तो और समझ में आएगा। तो आपके सामने ये स्क्रीन पर आप देख सकते हो पेपियर माचे क्या होते हैं। बेसिकली ये कंपोजिट मटेरियल होता है जिसमें पेपर पीस या पल्प, जैसे आप किसी पेपर को पानी में अगर घोल दोगे ना तो उसके बाद में वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है, और उस लिक्विड मटेरियल को आप सुखा करके कोई शेप देना चाहो तो उस पेपर से कोई स्ट्रक्चर क्रिएट कर सकते हो। जैसे आपके सामने ये मुखौटा है, ये एक बॉल ग्लोबल ग्लोब बनाने के लिए बॉल बना दी, ये चीज़ें होती हैं। तो ये इन चीज़ों में वहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्सपर्टाइज है कश्मीर में, Srinagar की अगर पर्टिकुलरली बात की जाए तो। और ये जो पेपियर माचे है या पेपर से बनने वाले जो स्ट्रक्चर्स हैं, ये देखो कश्मीर में लेकर के कौन आए थे, सेंट मीर सैयद अली हम-, हमदानी पर्शिया से लेकर के आए थे फोर्टीन्थ सेंचुरी में। फिर इसी के बेसिस पे पेपर पल्प का यूज़ करके अलग-अलग चीज़ें बनाना, जैसे कि वेसेस, बॉल, कप्स, बॉक्सेस, ये अलग-अलग स्ट्रक्चर्स बनानी शुरू कर दी। मतलब स्मॉल ट्रेडर्स, कारीगर्स ये हो गए। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये हैंडीक्राफ्ट का एक सेगमेंट है ना, इसकी वजह से। अच्छा, दूसरी कि वहाँ पर लकड़ी का बहुत काम होता है, और लकड़ी कहाँ से आती है, जो वॉलनट ट्री होता है ना, अखरोट के जो पेड़ होते हैं उनकी लकड़ी, जो अखरो-, अखरोट का पेड़ नॉर्मली सात हज़ार फीट हाइट पे होता है, ठीक है। और वो कंडीशंस देखो Srinagar वाले एरिया में अवेलेबल है, तो इसका भी यूज़ किया जाता है वहाँ पर कुछ भी एक्टिविटीज़ या फिर कुछ भी क्राफ्ट्स बनाने के लिए। अब देखो बात ऐसी है कि अभी रिसेंटली पेंडेमिक और गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ का क्या इफेक्ट आया है। देखो जब से आर्टिकल 370 एब्रोगेट हुआ है ना अगस्त दो, पाँच दो हज़ार उन्नीस से, अब तक वहाँ पर इंडेफिनिट लॉकडाउन चलता रहा, क्योंकि पहले तो आर्टिकल 370 की वजह से और फिर बाद में कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक हो गया, और रही सही में फिर यूटी के वजह से कि मिलिटेंसी को कंट्रोल करने के चलते वहाँ पर अब लगातार जो काम है ये हैंडीक्राफ्ट का वो इतना अच्छे से नहीं हो पा रहा है। तो ये थोड़ी सी मुश्किलें पैदा कर रहा है वहाँ के हैंडीक्राफ्ट के लिए, ठीक है। और दूसरी तरफ ये टैग जो मिला है ना you C N N का, you C C N का, तो ये देखो Srinagar ने पहले भी अप्लाई किया था 2018 में, पर रिजेक्शन हो गया, फिर दोबारा से अप्लाई किया तो अब फ़ायदा मिला। और अब की बार जो है वो Srinagar म्युनिसिपल कॉरपोरेशन और साथ में इंटैक कश्मीर, इन्होंने मिलकर के अपनी तरफ से अब एक अब प्रपोजल दिया कि हम यहाँ पर लोकल इंडस्ट्री को प्रमोशन दिलाना चाहते हैं, और अल्टीमेटली अब you C C N tag मिल गया है ना, तो इसका फ़ायदा क्या होगा, फंडिंग मिलना, इंटरनेशनल कोलैबोरेशन होना, यूनिवर्सिटीज़ में रिसर्च होना या उनके और प्रमोशन होना, तो इसके फ़ायदे बहुत मिलेंगे कश्मीर के लोगों को। ये है मेन पॉइंट यहाँ पे, ठीक है। आगे चलें।
फिर नेक्स्ट आर्टिकल है cementing Xi's bid for a third term, मतलब कि अभी चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी की मीटिंग हो रही है और उस मीटिंग में ये फाइनलाइज हो रहा है कि जी अब शी जिनपिंग को थर्ड टर्म दे देनी चाहिए, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड ये आर्टिकल है जिसमें आप देख सकते हो इसको बोला जा रहा है फोर डेज प्लेनम, ठीक है। ये अपने आप में आप कह सकते हो बहुत ही इंपॉर्टेंट मीटिंग है चाइना की जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसकी, जिसमें जो हायर लेवल की अथॉरिटीज़ है ना वो बैठती हैं, बातचीत करती हैं। और आपको पता है कि चाइना के प्रेसिडेंट है ना वो ही चाइना की जो चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी है उसकी सेंट्रल कमेटी के जनरल सेक्रेटरी भी हैं, ठीक है। तो इसमें टोटल 370 मेंबर्स हैं, सब लोग इसमें अटेंड करेंगे और बातचीत होगी कि आने वाले टाइम पे अब क्या प्रोग्राम हो, ठीक है। तो ऐसे में जो रेजोल्यूशन लिया जाएगा इस मीटिंग में वो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है चाइना के चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, ठीक है। इसके पहले जो यहाँ पर ये प्लेनम होते हैं ना, कुछ रेजोल्यूशंस लिए जाते हैं, ठीक है। तो उसमें अभी तक माओ ज़ेडोंग और डेंग जियाओपिंग, ठीक है, और जियांग जेमिन, ये कुछ ऐसे इंडिविजुअल लीडर्स रह चुके हैं, चाइनीज़ लीडर्स, उन्होंने कुछ रेजोल्यूशन लिए हैं और उसी लाइन में अब शी जिनपिंग का नाम भी ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अपने आप में वहाँ की कम्युनिस्ट पार्टी के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा ये जो एक्सपेक्टेशन होगी वो क्या, एक तो शी जिनपिंग का जो अभी सेकंड टर्म खत्म हो जाएगा अगले साल, उसी को कंटिन्यू एक्सटेंड किया जाएगा। इसके अलावा पहले जो जो हिस्टोरिकल रेजोल्यूशन लिए गए हैं उन रेजोल्यूशंस में अगर देखो तो माओ ज़ेडोंग ने क्या लिए थे 1945 में resolution of certain questions in history of our party, मतलब कम्युनिस्ट पार्टी के रेलेवेंस से रिलेटेड रेजोल्यूशन लिए थे। फिर सेकंड रेजोल्यूशन लिया गया था डेंग जियाओपिंग के टाइम पे 1981 में, उसमें यह था कि कम्युनिस्ट पार्टी के सामने जो भी अनसर्टेनिटी वो भी सिचुएशन आई थी उनको कैसे मैनेज किया जाए। अब शी जिनपिंग क्या लेते हैं वो टाइम बताएगा, क्योंकि लगभग 100 साल हो चुके हैं कम्युनिस्ट पार्टी की स्टैब्लिशमेंट हुए, ठीक है। इसके अलावा आप देख सकते हो माओ ने जो भी कदम उठाए थे, जिनमें दो कदम बड़े इंपॉर्टेंट आ जाते हैं, एक तो कल्चरल रेवोल्यूशन, एक great leap great leap forward, ये दोनों के दोनों फेलियर साबित हुए थे, है ना, माओ ज़ेडोंग के बाद में। फिर जैसे ही डेंग जियाओपिंग आए तो उन्होंने चाइनीज़ इकोनॉमी के लिए ओपनिंग अप कर दिया था, इस वो भी किस तरीके से, चाइनीज स्टाइल में कैपिटलिज्म लेकर के आए थे, ठीक है, जो कि अभी तक चल रहा था। अब हमें पता है कि चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी ने डिसाइड कर लिया कि वो यहाँ से भी यू टर्न ले रहे हैं। बहुत से आर्टिकल हमने एडिट, आर्टिकल्स एडिटोरियल में Discuss किए थे। तो अब देखो 100 साल हो रहे हैं, तो शी जिनपिंग जो है वो इन रेजोल्यूशंस को लेकर के इतना ज़्यादा कमेंट तो नहीं करेंगे कि कौन कितना सक्सेसफुल रहा, कौन कितना फेलियर रहा, पर हाँ एक चीज़ बड़ा क्लियर है कि मॉडर्न सोशलिस्टिक पावर की तरफ जा रही है, मतलब सरकार सारी चीज़ें अपने हाथों में लेने की कोशिश कर रही है वहाँ की, और ये मॉडर्न सोशलिस्टिक पैटर्न होगा जो कि चाइना का एक अलग ही मॉडल निकाल के लेके आ रहे हैं। तो ये एक नई चीज़ होगी यहाँ पर।
ठीक है, बाकी चीज़ें देखो बार बार वही बताई जा रही है, Chinese Communist Party का वही था। आप देख सकते हो चाइना का जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना, उसमें मार्क्सिज्म और लेनिनिज्म ये तो वहाँ पर है ही, बाकी माओ जेडांग का भी अलग ही अपना कॉन्सेप्ट था, वो मिक्स हुई। फिर उसके बाद में डेंग जियाओपिंग ने अपनी थ्योरी दी थी ओपनिंग इकोनॉमी के लिए, वो दे दी। अब बात आ जाती है कि शी जिनपिंग क्या थॉट लेकर के आते हैं। जैसे कि हमने देखा ना अभी सोशलिस्टिक पैटर्न में काम किया जाएगा, तो ये है चाइना की जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी मेन थीम। ठीक है, तो नया एरा शुरू होगा समथिंग। यहाँ देखो Xi Jinping thought on socialism with Chinese characteristic for a new era, ये देख लो सोशलिस्टिक पैटर्न पे काम करेगा अब ये। ओके, तो ये चीज़ पहले बातचीत हो चुकी है, अब रेजोल्यूशन जो लिया जाएगा वो एक दो दिन में पता पड़ी जाएगा हमें। ठीक है, आगे चलते हैं। फिर आगे न्यूज़ जो है वो फेसबुक से रिलेटेड ही है कि स्टाफ के तीन मेंबर्स ने इशू राइज किया था फेसबुक के सामने कि अभी इंडिया में इलेक्शंस के टाइम पे कुछ ऐसे इश्यूज या ऐसी न्यूज़ या ऐसे पोस्ट हैं वो शेयर हो रहे हैं जिसकी वजह से कंट्री को कुछ ना कुछ प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। तो ऐसे में जो विसल ब्लोअर है फ्रांसिस ह्यूजन, उनके इंटरव्यू से ये पता पड़ता है कि जनवरी 2019 में, ठीक है, एक रिव्यू कमेटी के मेंबर्स ने ये चीज़ कह दी थी कि जो क्रिटिकल कंट्रीज़ हैं, क्रिटिकल कंट्रीज़ मतलब जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं या फिर जहाँ पर फेसबुक का यूज़ अलग अलग एक्टिविटीज़ में हो रहा है, तो बोलो वहाँ पर जो कंटेंट है वो इतना ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं है। 2019 जनवरी में तो ये बात बोली गई थी। ये बात हो गई कब? जब इलेक्शन नहीं हुए थे 2019 वाले। फिर 2019 की फरवरी में अगले ही महीने स्टाफ मेंबर्स ने ये कहा कि कुछ पोस्ट ऐसी है जो कि इंडिया में पोलराइजेशन को बढ़ावा दे रही है, मतलब जो एक कम्युनल हेट्रेड है या फिर कुछ इश्यूज को लेकर के पोलराइजेशन की, हाँ बिल्कुल सही बात बिल्कुल गलत बात, इस बात इन तरीके की आइडियोलॉजी वाले इंडिविजुअल्स के बीच में एक थॉट प्रोसेस में गैप आना, ये चीज़ उन्होंने हाईलाइट कर दी। फिर जब चुनाव खत्म हो गए तो अगस्त में 2020 में स्टाफ ने ये कंसर्न्स रेज किए थे कि फेसबुक की जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड जो एक्टिविटीज़ हैं उन एक्टिविटीज़ में वर्नाक्यूलर लैंग्वेजेस को ट्रैक नहीं किया जा पा रहा है। That means कि जो लोकल लैंग्वेजेस है उनके ऊपर कोई कमांड नहीं है। That means आप देखो अगस्त 2020 में ये हाईलाइट कर दी गई थी। फिर बाद में फिर बाद में हिंदी और बंगाली के क्लासिफायर्स की बात आई तो बोला कुछ ऐसे कंटेंट हैं जिनके ऊपर कोई क्वेश्चन ही राइज नहीं किया जा रहा है, या ना तो उनको डिलीट किया जा रहा है ना उनको क्वेश्चन में लिया जा रहा है। तो इस तरीके से सीक्वेंस शो करता है कि फेसबुक को पता था, सारी मतलब कंपनी को, स्टाफ मेंबर्स ने कुछ इश्यूज को रेज भी किया, उसके बावजूद भी एक्शन नहीं लिया गया। बाकी आपको पता ही है कि फ्रांसिस ह्यूजन ने तो ये कह दिया था कि प्रॉफिट के सामने एक कंट्री में स्टेबिलिटी, ह्यूमन राइट्स को ज़्यादा तवज्जो नहीं दिया जाता है इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में, एक तो ये बात। दूसरी कि एक रिसर्च, केरला के एक रिसर्चर ने ये देखा कि एक फेक अकाउंट बनाया और उसने कोई फ्रेंड रिक्वेस्ट नहीं की, किसी से कुछ नहीं, केवल फेसबुक ने जो प्रपोजल दिए बस उन्हीं को, उन्हीं रिकमेंडेशंस को फॉलो करता रहा वो। तो पता पड़ा कि मैंने उस रिसर्चर ने ये कहा कि मैंने मेरी ज़िंदगी में जितनी डेड बॉडीज़ नहीं देखी उतनी मैंने तीन हफ्तों के अंदर देख ली थी। इतना ज़्यादा हेट्रेड फैलाई जाती है। इसके अलावा मिस इन्फॉर्मेशन की बात कर लो, फेक इन्फॉर्मेशन की बात कर लो, फेक न्यूज़ है, उनकी प्रेवलेंस की भी कोई कमी नहीं है। इनको टैकल करने के लिए एक्सक्यूज़ क्या आता है फेसबुक की तरफ से कि हमारे पास में वर्नाक्यूलर लैंग्वेजेस को ट्रैक करने के लिए एक्सपर्टाइज नहीं है। तो जब आपको अगस्त 2020 में ये चीज़ सिग्नल दे दी गई थी स्टाफ मेंबर्स के द्वारा, तो आपने एक्शन क्यों नहीं लिया? तो ये क्वेश्चंस हैं। तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का इंटरनल सिक्योरिटी को लेकर के या फिर कंट्री की फंक्शनिंग को लेकर के ये एक मुद्दा अपने आप में इंपॉर्टेंट बन जाता है। आगे चलते हैं। आगे देखो न्यूज़ है कि चार धाम रोड की वाइडनिंग की बात है, चौड़ाई बढ़ाने की बात है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि एक आ, मतलब एक क्लाइमेट एक्टिविस्ट हैं, ग्रुप है ना, उसको रिप्रेजेंट करने वाले एडवोकेट्स हैं कि आप एक चीज़ बताओ कि जो हमारी डिफेंस नीड्स हैं उनके उनको हम इग्नोर कर दें क्या एनवायरनमेंट के लिए? क्योंकि जब हम ही सेफ नहीं होंगे, हमारी बॉर्डर्स ही सेफ नहीं होगी, तो उस केस में एक बार एनवायरनमेंट को अगर थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े तो हमें देख सोचना चाहिए उस बात के लिए। तो बेसिकली चार धाम प्रोजेक्ट है, इसमें आप देख सकते हो आठ सौ नवासी एट एटी नाइन किलोमीटर्स की हिल रोड को वाइडन करने की बात है, ऑल ऑल वेदर कनेक्टिविटी देने के लिए कि चाहे किसी भी तरीके की सर्दियां हो, गर्मियां हो, बारिश आ रही हो तो रोड टूटे नहीं। तो इसके लिए एनवायरमेंटल कंसर्न्स आ रहे हैं, पर सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि चाइना जो है वो एलएसी के उस तरफ अपनी तरफ लगातार इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाता चला जा रहा है, तो हमें भी हमारी कैपेबिलिटीज़ को राइज करना होगा, क्योंकि अगर इमरजेंसी केस आ गया और मिलिट्री डिप्लॉयमेंट को हमें मूव कराना पड़ा तो हमारे पास में रोड ही अगर सही से नहीं बनी होगी तो कैसे हम चाइना को कंटेन कर पाएंगे। एग्जैक्टली वही सीन 1962 में कि हमारी तरफ से हम कुछ तैयारी नहीं रख पाए और उधर चाइना ने हमें हरा दिया। ठीक है, तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि क्या डिफेंस नीड्स को हमें ओवरराइड कर देना चाहिए एनवायरमेंटल ग्राउंड्स के बेसिस पे, तो ये मेन कंसर्न था। ठीक है ना, तो कई बार क्या होता है डिसीजन लेना पड़ता है। ठीक है, तो सीनियर एडवोकेट हैं कॉलिन गोंजाल्विस, जो कि रिप्रेजेंट कर रहे थे सिटीजन्स सिटीजन्स ग्रीन दून, जो कि एक एनजीओ है जिसने चैलेंज किया है कि स्टेज वन में जो वाइल्ड लाइफ क्लियरेंस की ज़रूरत है, जो भी एक्सपेंशन किया जा रहा है रोड्स का, तो वो क्लियरेंस नहीं दी जाए इनको, है ना। पर वही बात है, सिक्योरिटी कंसर्न्स को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट की तरफ सुप्रीम कोर्ट ने ये बात उठाई अपनी तरफ से। ठीक है, वैसे आप देख सकते हो मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट के अंडर में ministry of road transport and highway, उनके द्वारा ये काम किया जा रहा है। 2018 में सर्कुलर पहले से डिक्लेयर कर दिया था कि अभी रोड की चौड़ाई है वो 5.5 मीटर है, तो इस विड्थ को बढ़ा करके 10 मीटर तक हमें करना है। और साथ में सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा कि मान लो आप इमरजेंसी की सिचुएशन आ गई, ठीक है, और उस सिचुएशन में अगर ये रोड की चौड़ाई कम है और एक तरफ से अगर किसी का पर्सनल व्हीकल आए और दूसरी तरफ से आर्मी का कॉन्वॉय जाए, तो वहाँ पर अगर रोड चौक हो गई और ज़रूरत है इमरजेंसी में पहुँचने की, तो क्या आप पर्सनल व्हीकल को क्या खाई में गिराओगे नीचे? ये चीज़ मेन बताई गई। बाकी देखो इधर भी जो एनजीओ है उनकी तरफ से ये आवाज़ें उठाई जाती है कि आप ये जो भी करना चाह रहे हो, बोला ये चार धाम यात्रा को प्रमोट करने के लिए है, टूरिज़्म को प्रमोट करने के लिए है, हेलीपैड बनाए जा रहे हैं, वो सारी चीज़ें की जा रही है। तो इनके कंसर्न अपने हैं, पर यहाँ पर जो गवर्नमेंट का जो इशू है that is हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी को इंश्योर करना है। आगे चलते हैं। देखो नेपाल के आर्मी चीफ प्रभु राम शर्मा ये अभी इंडिया के विजिट पे आए और उनके साथ में एक डेलीगेशन भी आया, और भी ग्रुप्स आए, तो और भी लोग आए। उनका ये कहना है कि इंडिया चाइना के बीच की जो रिलेशनशिप है ना, उसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है, हम दोनों के बीच में कैसे बैलेंस बनाएं, ठीक है। वैसे तो ट्रेड पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए, सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए, तो इंडिया की तरफ ज़्यादा ओपन रहती है बॉर्डर नेपाल की, पर वही चीज़ है कि चाइना भी अपनी तरफ से वहाँ पर अपना पार्टिसिपेशन राइज कर रहा है। और देखो इंडिया और नेपाल की रिलेशनशिप डिक्लाइन होना शुरू होती है 2015 में। सबसे पहले तो मधेसीज मधेसीज को प्रमोट करने के चलते जो इंडिया ने एक ब्लॉकेड लगाया था, ठीक है ना, जिसमें इंडिया ने बिल्कुल भी नेपाल से आने जाने वाले व्हीकल्स थे उनको रोक दिया था बॉर्डर पे। एक तो ये, दूसरी चीज़ ये कि वहाँ का जो कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था उस टाइम, वो कॉन्स्टिट्यूशन जब बन रहा था ना उसी टाइम पर ये किया था सारा जो इवेंट हम बात कर रहे हैं, जो ब्लॉक ब्लॉकेड की बात कर रहे हैं। दूसरा अभी जो पिछले साल की बात है कि जिसमें इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जो एक नई रोड थी उसको इनॉग्रेट करना था, कहाँ से, दारचूला से लिपुलेख के बीच में, ठीक है, 2020 मई में, जिससे कि जो कैलाश मानसरोवर यात्रा है उसको आसान किया जा सके। तो उसको लेकर के उस टाइम पर जो गवर्नमेंट चल रही थी के पी ओली शर्मा की, है ना, तो उन्होंने एक नया ही मैप डिक्लेयर कर दिया और एक ट्राई जंक्शन जो कि नेपाल, इंडिया और चाइना के बीच में लोकेटेड है उसको अपनी टेरिटरी बता दी 370 स्क्वायर किलोमीटर की, और जो कि इंडिया हमेशा से अपनी टेरिटरी बताता रहा है। तो इस टेरिटरी को लेकर के डिस्प्यूट आ गया था, ठीक है। तो वो चीज़ जो थी वो बहुत बहुत ही ज़्यादा टेंशन वाली हो चुकी थी, क्योंकि उस टाइम पे के पी एस ओली शर्मा की जो सरकार थी वो पूरी की पूरी चाइना की झोली में बैठी थी, ठीक है। और अभी जो कहा जा रहा है, जो करंट सरकार है शेर बहादुर दौबा, ठीक है, तो उनका ये कहना है कि इंडिया और चाइना दोनों हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और साथ में दोनों कंट्रीज़ के बीच में अगर टेंशन कंटिन्यू रहती है तो बोला नेपाल को ज़्यादा नुकसान होता है। तो ये चीज़ यहाँ पर मेन निकल के आ रही है। आगे चलते हैं, फिर ये एडवर्टीजमेंट से हम पढ़ रहे हैं। देखो आरबीआई के द्वारा दो नई स्कीम्स लॉन्च की जा रही है, डेट रहेगी 12 नवंबर, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे 12 नवंबर 2021। अब स्कीम्स क्या है वो देखना जरूरी है। एक तो है आरबीआई रिटेल डायरेक्ट स्कीम, इसमें क्या होगा कि जो रिटेल इन्वेस्टमेंट है, एक इंडिविजुअल जैसे आप और मैं अगर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करना चाहें तो इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसके लिए क्या होगा कि जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, एक इंडिविजुअल जो भी इन्वेस्ट करना चाहता है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में, उसको ऑनलाइन आरबीआई के साथ में गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ अकाउंट ओपन करना होगा, फ्री ऑफ कॉस्ट ओपन होगा ये, ठीक है। इसमें खरीदना और बेचना गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ का आसानी से हो पाएगा डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे। तो ये क्लियर हो गया आपका आरबीआई की रिटेल डायरेक्ट स्कीम। दूसरी, रिजर्व बैंक के द्वारा integrated ombudsman ombudsman scheme, that means इसमें क्या होगा, ऑम्बड्समैन जो कॉन्सेप्ट है ये बेसिकली आप मान सकते हो जैसे लोकपाल का काम है, है ना, जिसमें अगर कहीं पर भी कस्टमर्स को कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वो सीधा यहाँ पर अपनी रिक्वेस्ट डाल सकते हैं अपनी ग्रीवेंसेस को रिड्रेस करवाने के लिए। तो इसमें क्या है ये देखते हैं। देखो, one nation one ombudsman, that means एक देश में एक ही लोकपाल, या फिर आप कह सकते हो कानून को इंप्लीमेंट करवाने के लिए, लोगों की ग्रीवेंसेस को एड्रेस करने के लिए एंटिटी, ठीक है। एक पोर्टल होगा, एक ईमेल आईडी और एक ही एड्रेस होगा। मतलब एक सेंट्रलाइज्ड मैनर में ये सिस्टम तैयार किया जा रहा है जिससे कि लोगों को प्रॉब्लम जब भी आए तो वो अपनी कंप्लेंट्स फाइल कर सकें, ठीक है, अपने डॉक्यूमेंट को सबमिट कर सकें, अपने डॉक्यूमेंट या फिर जो भी कंप्लेन है उसका स्टेटस ट्रैक कर सकते हैं कि कितना क्या काम हुआ, और फीडबैक भी दे सकते हैं। और ये कौन सी एंटिटीज़ इस स्कीम के अंडर में आएगी, वो एंटिटीज़ जिनको आरबीआई रेगुलेट करता है, ये आप ध्यान रखेंगे। और टोल फ्री नंबर भी दिए जाएंगे असिस्टेंस के लिए कि कैसे फाइलिंग की जाती है कंप्लेंट्स की, और जो ग्रीवेंसेज है उनका रिड्रेसल जो है वो भी मल्टीलिंगुअल बेसिस पे होगा। मतलब लैंग्वेज का भी इशू यहाँ पर नहीं रहेगा कि हाँ जी केवल इंग्लिश में ही आप अपनी कंप्लेंट्स रजिस्टर कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। ये दोनों स्कीम्स थी, एडवर्टीजमेंट था, देखना था हमें, देख लिया। ये लॉन्च तो देखो बारह नवंबर को होगा, पर ऐड है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट हम आ गए इकोनॉमी पेज पे। कैप्टिव माइनर्स, कैप्टिव माइनर्स का मतलब वो इन, वो फर्म्स जिनकी खुद की अपनी आप कह सकते हो मैन्युफैक्चरिंग एंट्री फर्म्स लगी हुई है ना, और वो अपने ही एरिया में कोई माइन को खरीद करके और प्रोडक्शन करते हैं मिनरल्स का, और उन मिनरल्स का यूज़ करते हैं अपने खुद की प्रोडक्शन फर्म में, ठीक है। तो इस तरीके की माइनिंग को बोल दिया जाता है कैप्टिव माइनिंग। तो ऐसे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा कैप्टिव माइनर्स को अलाउ कर दिया है कि जितना भी आप मिनरल्स एक्सप्लोइट कर रहे हो, निकाल रहे हो, उसका फिफ्टी परसेंट जो है आप बेच सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए देखो एक तो रूल्स हैं, the minerals other than atomic and hydrocarbon energy minerals concession fourth amendment rules 2021 ये लाए गए हैं, ठीक है, ये ध्यान रखोगे आप। इसमें देखो एटॉमिक मिनरल्स नहीं है और हाइड्रोकार्बन जैसे कि नेचुरल गैस, क्रूड ऑयल, ये इंक्लूडेड नहीं है, इनके अलावा जो दूसरे मिनरल्स हैं वो। इसके पहले भी देखो the mines and minerals development and development and amendment act 1957, इसमें भी चेंजेस ला दिए गए थे कि कैसे भी करके जो माइंस से मिनरल्स का प्रोडक्शन है उसको बूस्ट किया जाए और इकोनॉमी में एक पुश लाया जाए। तो उसी लाइन में ये दोनों चीज़ें आप ध्यान रखोगे जो चेंजेस लाए गए हैं।
ठीक है, सरकार पूरे मानस में है कैसे भी करके इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बढ़े। दूसरा, ये जो रूल्स चेंज किए गए हैं ना, इसमें एक और कि मान लो कोई माइनर है, जैसे माइनिंग की है ना, और उनको जो पेमेंट करना था गवर्नमेंट को वो टाइम पे पे नहीं कर पा रहे हैं, तो डिलेड अगर पेमेंट कर रहे हैं तो उनको पहले 24% ब्याज देना पड़ता था, अब उस ब्याज को भी 12% कर दिया गया है। तो ease of doing business promote हो गई एक तरीके से, ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है देखो कि SEIS, ठीक है, सर्विस एक्सपोर्ट के लिए जो SEIS scheme चल रही है उस स्कीम को रिप्लेस करने के लिए एक नई स्कीम पे काम किया जा रहा है। ये बात बोली गई हमारे जो कॉमर्स मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल जी, उनके द्वारा। ठीक है, तो टारगेट है कि हम सर्विस एक्सपोर्ट को 2030 आते आते वन ट्रिलियन डॉलर तक अचीव करें। एक तो ये इंपॉर्टेंट बात है। इसके अलावा सर्विस एक्सपोर्ट की बात करें तो India वर्ल्ड में सेवेंथ लार्जेस्ट सर्विस एक्सपोर्टर है। ठीक है, जिसमें हम ज़्यादा डोमिनेट किस में करते हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इनेबल्ड सर्विसेज में। तो अब हम किस में फोकस करना चाहते हैं, एक तो एजुकेशन को प्रमोशन मिले, हॉस्पिटैलिटी को, होटल लाइन की इनकी बात, और मेडिकल टूरिज्म, इनको हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करना चाहते हैं। इसके लिए सपोर्ट देने के लिए हमने हमारी तरफ से कुछ बड़ी इकोनॉमीज़ के साथ में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बातचीत भी शुरू कर रखी है, जैसे कि UK, European Union, Australia, UAE, ठीक है, जिनके साथ में अर्ली हार्वेस्टिंग एग्रीमेंट्स हैं वो अभी अप्रोच में है कि जल्दी से जल्दी फाइनल हो जाएंगे। ठीक है, तो ऐसे में हमारे पास में अभी जो सर्विसेज के एक्सपोर्ट के लिए स्कीम है that is service export of Indian India scheme. ठीक है, तो इसको रिप्लेस करने की बात चल रही है नई स्कीम तैयार करके। वैसे तो अभी गुड्स की बात करें, मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स की अगर बात की जाए तो हमारे यहाँ से करंट अगर एक्सपोर्ट देखें तो मर्चेंडाइज के लिए तो देखो टारगेट किया हुआ है कि कैसे भी करके एक ट्रिलियन डॉलर तक का हम एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे गुड्स में, है ना, फाइनेंशियल ईयर 2028 तक आते आते हैं। ठीक है, और अभी करंट कितना चल रहा है, लास्ट फिस्कल की बात करें 2020-21 में तो हमारा एक्सपोर्ट रहा था मर्चेंडाइज का 291 बिलियन डॉलर। तो इसको यहाँ तक ले जाने के लिए हमें बहुत ज़्यादा कुछ करना है। और वन ट्रिलियन डॉलर सर्विस एक्सपोर्ट के लिए क्या कौन सा साल फिक्स किया है, 2030, ये ध्यान रखोगे आप। ओके, इसके अलावा अगर हम देखें यहाँ पर तो सर्विस की बात करें तो सर्विस में अभी तक जितना भी एफडीआई आया है ना दो हज़ार दो, दो हज़ार से लेके 2021 के बीच में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, उसमें सबसे ज़्यादा जो आया है वो सर्विस सेक्टर में आया है 53%। एक ये बात भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और बाकी आप देख सकते हो सरप्लस हो रही है तो हो जाएगा, कोई इशू नहीं है।
चलो आगे चलते हैं। फिर हम आ गए हैं देखो वर्ल्ड पेज पे। वर्ल्ड पेज पे देखो Climate Change को लेकर ही मुद्दा चल रहा है अभी, है ना। अफ्रीका और इंडिया इन्होंने मिलकर के ये कहा कि ज़्यादा नहीं तो कम से कम 1.3 ट्रिलियन डॉलर पर ईयर की ज़रूरत है अगर हम सच में क्लाइमेट को कंट्रोल करना, Climate Change को कंट्रोल करना चाहें। और ये फंडिंग किससे आनी चाहिए? बोला रिच नेशंस से, ठीक है। तो इसमें अफ्रीकन कंट्री और इंडिया जैसे कंट्रीज़ मिलकर के एक ग्रुप बना चुके हैं 24 कंट्रीज़ का, जिसका नाम है लाइक माइंडेड डेवलपिंग कंट्रीज़। इसमें अफ्रीकन कंट्रीज़ तो हैं ही, बाकी इसके अलावा इंडिया है, और इंडिया के अलावा और कौन-कौन से कंट्रीज़ हैं उनके नाम जरा देख लो। China, Indonesia, Malaysia, Iran, Bangladesh, Sri Lanka and Philippines, और बाकी अफ्रीकन हो ही गए। तो ऐसे टोटल 24 कंट्रीज़ का ये ग्रुप है जो कि डिमांड क्या कर रहा है कि 2030 से 2030 से आगे आने वाले सालों में कम से कम हर साल 1.3 ट्रिलियन डॉलर्स पर ईयर के हिसाब से फाइनेंशियल असिस्टेंस देनी होगी। किसको? जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनको, इन डेवलपिंग कंट्रीज़ को, है ना। वैसे तो 100 बिलियन डॉलर के लिए तो एग्रीमेंट हो चुका है, अब वो बात है कि जो बातें हुई हैं वो वाकई में इम्प्लीमेंट होगी कि नहीं, वो टाइम बताएगा। इसके अलावा एक न्यूज़ और है, देखो चाइना ने मोस्ट एडवांस्ड वॉरशिप्स हैं वो पाकिस्तान को डिलीवर कर दिया है। और इसमें आप देख सकते हो ये शिप है, ये किस टाइप का है, type zero five four A P frigate, ठीक है ना। तो चाइना का जो state ship building corporation limited है उसने ये डेवलप किया है और चाइना लगातार इंडियन ओशियन में अपनी प्रेजेंस को बढ़ाने के लिए ये काम कर रहा है और पाकिस्तानी नेवी की कैपेबिलिटीज़ को राइज कर रहा है। वैसे तो peace, stability, balance of power ये बनाने के लिए बात की जा रही है, ठीक है। और इसके अलावा ये जो अभी ये जो वॉरशिप दिया है, ठीक है ना, जिसका नाम क्या रखा जाएगा, पी एन एस टुगरिल, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हो surface to surface, surface to air and under water fire power capacities इसमें अवेलेबल है। अब चाइना क्यों इतना कुछ कर रहा है, उसके पीछे वजह क्या है? देखो चाइना ने इंडियन ओशियन में अपनी पकड़ बनाने के लिए जिबूती, हॉर्न ऑफ अफ्रीका में ऑलरेडी अपना एक नेवल बेस ओपन कर लिया। इसके अलावा चाइना जो है वो पाकिस्तान में ग्वादर पोर्ट को एक्वायर कर चुका है, अरेबियन सी में लगातार अपनी प्रेजेंस को इंक्रीज करना चाहता है। और आपको पता ही है कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की एक इंपॉर्टेंट ब्रांच है, जो कि पाकिस्तान से होती हुई गुजरती है और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से होती हुई गुजरती है, जिसमें चाइना लगभग 60 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट का टारगेट लेकर के चल रहा है। तो इन सारी चीज़ों को टैकल करना। इसके अलावा चाइना श्रीलंका में हम्बनतोता पोर्ट को 99 साल की लीज पे ले चुका है, वहाँ पर भी अपनी एक्टिविटीज़ कंटिन्यू कर रहा है। तो ओवरऑल इंडियन ओशियन में चाइना की पकड़ लगातार बढ़ रही है और जो पाकिस्तान की रिलेशनशिप है चाइना के साथ में वो हमेशा अभी फ़िलहाल तो स्ट्रॉन्ग बहुत ज़बरदस्त लेवल तक चल रही है। और सबसे ज़्यादा मिलिट्री असिस्टेंस अगर पाकिस्तान को कोई कंट्री दे रहा है तो वो अभी कौन है, चाइना। इसके आगे चाइना पाकिस्तान को लगभग 8 सबमरीन्स भी देने वाला है। आगे चलते हैं।
एक छोटी सी न्यूज़ यहाँ पर यह है कि पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने अभी एक हिंदू टेम्पल को इनॉग्रेट किया है रिकंस्ट्रक्ट करवाने के बाद में, है ना। तो पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं गुलजार अहमद, ठीक है। तो बेसिकली पिछले साल की बात है, उसको डिमोलिश कर, टेम्पल को डिमोलिश कर दिया था एक एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप ने। तो उस मंदिर का नाम आप देख लो, श्री परमहंस जी महाराज टेम्पल, जो कि लोकेटेड है टेरी विलेज, खैबर पख्तूनख्वा प्रोविंस, ठीक है। यही एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी, ये रिसेंटली टेम्पल न्यूज़ में था, कहाँ है, तो पाकिस्तान, आप इसका जवाब दे दोगे। आगे चलते हैं, फिर स्पोर्ट्स पेज पे आ गए। स्पोर्ट्स पेज पे आप देख सकते हो कि इंडिया की वुमेन्स फुटबॉल टीम है ना, वो पहली बार ब्राज़ील जाएगी खेलने के लिए। और टारगेट क्या है कि जो A F C Asian cup है उसके लिए प्रिपरेशन हो जाए। और ब्राज़ील आपको पता है फुटबॉल के खेल में वैसे ही बहुत आगे है, तो ब्राज़ील की फुटबॉल टीम है ना, वो आप देखो यहाँ पर वर्ल्ड कप में रनर अप रही थी। और वैसे रैंकिंग देखो ना फीफा के हिसाब से तो नंबर सेवन रैंक पे है ब्राज़ील। ब्राज़ील के बाद में फिर चिली के साथ में भी खेलेगी इंडियन वुमेन टीम, वहाँ से भी एक्सपीरियंस गेन करेगी। चिली की रैंकिंग थर्टी सेवेंथ है। इसके अलावा वेनेजुएला उसकी फिफ्टी सिक्स रैंक है। तो मेन पॉइंट कितना यह है कि अभी ब्राज़ील के साथ में पहली बार खेलने जा रही है Indian football team Asian cup के लिए प्रिपरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। और वैसे इंडियन क्रिकेट टीम के नए अभी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में नए कप्तान रोहित शर्मा बन चुके हैं और राहुल द्रविड़ का फाइनल अपॉइंटमेंट हो चुका है हेड कोच के तौर पे, ये भी क्लियर है, ठीक है। तो इस डिस्कशन में जो भी था, बहुत सारी न्यूज़ थी, डिटेल में देखा हमने। Thank you very much. अच्छा, एक चीज़ और करेक्शन, करेक्शन मैं ज़रूर करूँगा, गलतियाँ हो जाती हैं। कल मैंने बोला था बेलग्रेड, बेलग्रेड की मैंने बोला था हंगरी, हंगरी की तो देखो बुडापेस्ट है, हंगरी की कैपिटल है बुडापेस्ट, रोमानिया की कैपिटल है बुखारेस्ट और सर्बिया की कैपिटल है बेलग्रेड, ठीक है। तो ये करेक्शन आप कर लेना, ठीक है। Thank you very much.